हिए तो हेलो फ्रेंज कैसी हों मिर्ट करता हो ठीक होंगे आजकी इस वीडियो में आपका स्वागते अजकी वीडियो में हम आपको देखाएंगे अगर आपका इंबयर में चार्जिंग का प्रूबरूम आ रहा है वेटरी फूल चार्ज नहीं दो बहां से ठीक कर सके नहीं पर ही बिल्कुल फ्री में एक रुप्या का फर्चा नाई होगा तो देखिए आज हमरा पास एक इंबेडर आया है रिक्यारिंग होने के लिए तो पहले आम देखते हैं यह इंबेडर में फोल्ड क्या है कास्पमर का कहना है उसमें बेटरी फुल चार्ड नाई हो रहा है पर देखिए जोब भी आपका इंबेडर में एसा चार्ड निंग का प्रूब्लम आता है चार्ज को महना या फिर चार्ज ओबर होना तो सबसे पहले का ठोपिक आम कूछ चेक परना होता है बेटरी में कितना बोल्ट चार्ड ने के बाद ओटोकाट होता है तो अब हम उसक चेक करते हैं कारन में लगा दिया और चुसको भी ओन करते हैं मिटर में देखिए और इंबेडर में देखिए डेक सेक्टो फेंच चल रहा है और इंबेडर में चार्ज हो रहा है मिटर में आप देख सेक्टो बारो बॉल्ट 73 पन में जाने के बाद ओटोकाट हो चुका है देख सक्षो आभी इंबेडर की Yuk Balk, Bilking नई कर रहा है, और मिटर में आप देख सक्षो चार्ज नई हो रहा है, बेटरी फूल चार्ज होने से पहले ओटो काट हो चुका है, क्योंकि ओटो काट होना चाहिए, 4 बॉल्ड 4 पॉन में या 2 पॉन में जाने के बाद, ये पहले तो देखिए सार्केट में ऐसी तो आपको बहुत सरा कॉम्पोनेंट मिल जाएगा डाइरेट इस्टेप आपको बताते हैं कैसे आपको चेक करना है और का पर आपको यह फोल्ड मिलेगा तो आप देखिए यह आप देख सेक्ट एक बड़ा ऐसी लगावाए तो यह ऐसी में ह और तिन लंबर पिन में और 24 लंबर पिन में पहले हम देखिए एक लंबर पिन में कितना बोल्ट आ रहा है एक लंबर पिन में आना चाहिए 5.01 तो देखिए एक लंबर पिन में कितना बोल्ट आ रहा है देखिए 5.01 देख सेक्टो जतना आना चाहिए एतना यारा है यानि कि एक लंबर पिन में आमरा बोल्टिस बराबर आ रहा है तो अभी हम देखते हैं चोबीस लंबर पिन में चोबीस लंबर पिन में एतना बोल्ट आना चाहिए 5.01 तो अभी हम देखते हैं चोबीस लंबर पिन में आसी कि ये साइट में काट का निशन आपको मिल जाएगा ये उसे साइज से आपको गिंती करना है और 24 लंबर पीन में देखना है तो देखिए यह हमरा 24 लंबर फिन तो आभी हम उसे में देखते है कैतना बॉल्ट आरा है 5.01 देख सेड़े तो जतना बॉल्ट आना चाहिए 24 लंबर synt में एकना बॉल्टी falt आ रहा है तो आभी हम देखते ये तिन लूम्बर पॉन में केतना बोल्ट आ रहा है ओ बाये क्या है 3.89 देख सकतो बोल्टिस कफी ज्यादा आ रहा है जिसकी करण में बेटरी फुल चार्ज नहीं हो रहा है फुल चार्ज होने से पहले ओटो कार्ट हो जा रहा है और यह पर आपको दू बात का दियान आपको बेटरी बिल्कुल भी फूल चार्ज नहीं हो गा और यह तिन लूम्बर पॉन में आगर बँल्टिस कोम आ रहा है मानले जितो त्न लूम्बर पॉन में आ रहा है थिरी पॉन्ट फोउर जिरो या फिर फिर Donc 20 तो आपका बेटरी अबर्कर बेट्री घारम होगा बे 3.50 बॉल्ट में सेट करना है और यहाँ पर आपको 3 बात का दियान रखना है जोब भी आप ऐसे सेटिंग करते हो तो इंबेडर कारण में नहीं लगा होना चाहिए और इंबेडर ओफ रखके आपको सेटिंग करना है और मिटर की बलेक ä रखको बेटरी की मैनेस पान में लगा के सेटिंग करना है तो देखिये मैंने 3.50 बॉल्ट में सेट कर दिया और अभी हम दुबरा उसकुश चेक करेंगे देखिये यह 3.50 बॉल्ट में सेट ऑगिया शाड़े 3 बॉल्ट में और अब हम उसी से बेटरी चार्ज करके देखते हैं कैसा चार्ज होता है पहले तो बेटरी बिल्कुल चार्ज नहीं हो रहा था बारो बॉल्ट 73 पॉन में जाने के बाद ओटो काट हो जा रहा है तो अब हम देखते हैं कैसा चार्ज होता है इंबेडर में आप देख सेक्ट हो चार्जिंग का बल्ब आप डाउन हो रहा है यानि की बोडिया तरीका से चार्ज हो रहा है मिटर में आप देख सेक्ट हो इंबेडर की फेन देखिए बिल्कुल बोडिया तरीका से चल रहा है अभी बेटरी फूल चार्ज होगा बेटरी फूल चार्ज होने के बाद ओटो काट होगा चोदो बॉल्ट फॉर पॉन में जाने के बाद ओटो काट होगा अगर आपका इंबेडर में ऐसे चार्जिंग का प्रूब्लम आ रहा है